यदि आप भी Bihar board से मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परीक्षा 2022 में दिए थे और आप स्क्रूटनी के लिए आवेदन किए हैं, अर्थात कि अगर आपको रिजल्ट आने के बाद ऐसा लगा कि आप किसी एक या एक से अधिक विषयों के आए हुए मार्क्स से आपको असंतुष्ट थे, आपको लगता था कि कम अंक आपको Bihar board दे दिया है, तो आप अगर matric inter scrutiny के लिए आवेदन किए हैं तो आप लोग की तरफ से लगातार प्रश्न आ रहा है कि स्क्रूटनी का रिजल्ट कब आएगा। तो अभी के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि मैट्रिक और इंटर के स्क्रूटनी का रिजल्ट कब आएगा, कितना अंक बढ़ रहा है, कितना रिजल्ट तैयार हो गया है, कैसे आप रिजल्ट को चेक कर पाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे इंटर के स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन जो भी छात्र छात्राएं किए थे, तो आप जानते हैं आपके लिए स्क्रूटनी के ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत 23 मार्च से हुआ था, 30 मार्च तक आपने आवेदन किया था। तो यहाँ पे पहले इंटर की बात करें तो इंटर के जितने भी छात्र छात्राएं स्क्रूटनी के लिए आवेदन किए हैं उनका कॉपी और बारकोड ये सभी Bihar board एकत्रित करके उनके कॉपी का फिर से मूल्यांकन करना शुरू कर दिया है। फिर से मूल्यांकन करने का मतलब क्या है, सिंपल सा आपको समझना है, चाहे आप मैट्रिक के छात्र हो या इंटर के, आपका पूरा ऑब्जेक्टिव में कोई भी जांच नहीं होता है। ऑब्जेक्टिव का आप रीचेकिंग नहीं करा सकते हैं, आप सिर्फ सब्जेक्टिव के लिए स्क्रूटनी कराते हैं, तो सब्जेक्टिव में भी कॉपी का फिर से जांच नहीं होगा। अर्थात कि जैसे मान लीजिए कोई प्रश्न था 5 अंक का, उसका मान लीजिए आपने उत्तर सही से लिखा था, टीचर ने चेक करके उसके बदले में आपको 1 अंक दे दिया, तो आपको उसको फिर से जांच करके 5 अंक नहीं दिया जाएगा। स्क्रूटनी में Bihar board स्पष्ट रूप से कहा है कि स्क्रूटनी में सिर्फ देखा जाता है कि कोई प्रश्न तो ऐसा नहीं है कि गलती से छूट गया, कोई टीचर मूल्यांकित नहीं किया, या एक दो पेज छूट गया, या अंक जोड़ने में गलती तो नहीं हुआ, या अंदर के पृष्ठ पे अंक चढ़ा लेकिन जहां पे मुख्य पृष्ठ पे अंक का टोटलिंग होता है वहां पे तो नहीं चढ़ा। यही सब कॉमन मिस्टेक का सिर्फ जांच चल रहा है। तो सेम यही प्रक्रिया अगर आप मैट्रिक के स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन किए हैं तो आप जानते हैं मैट्रिक के स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत 2 अप्रैल से हुआ और 8 अप्रैल के दिन आपके आवेदन की प्रक्रिया के बाद से इस स्क्रूटनी का जो Bihar board का ऑफिशियल वेबसाइट था उसे क्लोज्ड कर दिया गया है। अब प्रश्न है कि कब तक आपका रिजल्ट आ जाएगा और कितना अंक बढ़ेगा। तो इंटर के जो भी छात्र स्क्रूटनी के लिए आवेदन किए हैं उनके स्क्रूटनी का काम जारी है। जल्दी Bihar board 1 से 2 दिन में उसे समाप्त करके और ऑफिशियल अपडेट जारी करके और आपका रिजल्ट जो है स्क्रूटनी के बाद कितना आपका मार्क्स बढ़ा या घटा। देखिए, स्क्रूटनी के बाद आपका नंबर बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, या पहले के जैसा रह सकता है, लेकिन ऐसा देखा गया कि किसी का भी नंबर घटता नहीं है। इस बात से आपको निश्चिंत रहना है। भले ही Bihar board ऑफिशियली अपडेट में कहता है कि घट भी सकता है लेकिन घटता नहीं है, नहीं तो काफी विद्यार्थियों का रिजल्ट उसी तरह यथावत पहले के जैसा ही रह जाता है और काफी छात्र छात्राओं का 2 से 3 5 मार्क्स तक एक एक विषय में बढ़ भी जाता है। तो स्क्रूटनी के रिजल्ट की बात करें तो इंटर के स्क्रूटनी का अभी काम जारी है, कुछ दिन में Bihar board उसे कंप्लीट करके और ऑफिशियल अपडेट जारी करके आपका रिजल्ट जारी कर देगा। अर्थात कि जो आप लोग का प्रश्न था कि क्या inter scrutiny का रिजल्ट जारी हो गया है, तो अभी तक inter scrutiny का रिजल्ट जारी नहीं हुआ है, अभी कुछ दिन में आ जाएगा। ऐसा उम्मीद है कि 4 से 5 दिन में Bihar board inter scrutiny का कार्य फाइनल करके, क्योंकि आपकी कार्य चल रहा है स्क्रूटनी का, और फाइनल अपडेट करके रिजल्ट जारी कर देगा, तब उसे आप चेक कर पाएंगे इजीली अपने रोल नंबर, रोल कोड या जो आप स्क्रूटनी के लिए आवेदन किए थे, आवेदन संख्या मिला था उसके आधार पे। वहीं पे Matric scrutiny result की बात करें तो Matric scrutiny के आवेदन की प्रक्रिया की समाप्ति 8 को हुआ है। तो अभी Bihar board आपके जो भी छात्र छात्राएं आवेदन किए उनका बार कोड कॉपी सभी एकत्रित कर रहा है और मैट्रिक का भी रिजल्ट इसी मंथ के अंतिम सप्ताह तक लगभग स्क्रूटनी का रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो आप क्लियर समझ चुके हैं कि जो भी छात्र छात्राएं मैट्रिक या इंटर के स्क्रूटनी के लिए आवेदन किए हैं तो अभी आपके रिजल्ट जारी नहीं हुआ है और Inter scrutiny का रिजल्ट ऐसा उम्मीद है कि एक सप्ताह के अंदर में Bihar board जारी करेगा, लेकिन कोई भी औफीशियल अपडेट नहीं जारी किया गया है और मैट्रिक का रिजल्ट इसी माह के अंतिम तक जारी कर दिया जाएगा आफ्टर स्क्रूटनी। और अंक देखिए निश्चिंत रहना है आपको, अगर आप में हो सकता है कोई त्रुटि Bihar board से रहा हो तो आपका हर विषय में 2 से 3 या 5 अंक तक भी बढ़ सकता है प्रत्येक विषय में। तो उम्मीद कर रहा हूं आप क्लियर समझ चुके हैं कि अभी स्क्रूटनी का रिजल्ट नहीं आया है, एक सप्ताह के भीतर भीतर Inter scrutiny का रिजल्ट आएगा और इसी मंथ में Matric scrutiny का भी रिजल्ट आ जाएगा। जैसे ही रिजल्ट आएगा उसकी जानकारी हम आपको देंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।